नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद जिला न्यायालय की जो भर्ती आई थी स्टेनोग्राफर का, उसका विस्तृत Notification यहाँ पे दे दिया गया है। ठीक है, आज से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है। तो जो भी योग्यता रखते हैं, जिन्होंने शॉर्ट हैंड सीख रखा या जिनको शॉर्ट हैंड नहीं आती वो क्लर्क वाला भर सकते हैं या ग्रुप डी वाला, जिसमें जो योग्यता रखते हैं अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पूरा विस्तृत Notification दे दिया गया, उनसठ पेज का Notification है। इसको आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हैं। इसको हमने टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया है। आप Notification को विधिवत पढ़ लीजिए, आश्वस्त हो लीजिए, उसके बाद जो है फॉर्म अप्लाई करिएगा। ठीक है, किसी के कहने या बताने से मत करिएगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसमें स्टेनोग्राफर के बारे में ही इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। बाकियों के लिए अगर आपको जानकारी चाहिए तो Notification आप देख लीजिएगा। बाकी सब जानकारी लगभग क्लर्क के लिए अगर हम बात करें तो लगभग जानकारी वही है, बस उसमें शॉर्ट हैंड नहीं है। ठीक है, बाकी उसमें इंटरमीडिएट होगा और चीज़ें टाइपिंग वगैरह सब वही रहेंगी। ठीक है, तो यहाँ पे बात करें दोस्तों अगर हम तो फॉर्म भरना आज से स्टार्ट हो गया, यानी चार अक्टूबर से स्टार्ट हो गया है और चौबीस अक्टूबर लास्ट डेट है। ठीक है, और तो आपको जो है फटाफट से फॉर्म अप्लाई कर देना है। अगर आप योग्यता रखते हैं, शॉर्ट हैंड आपने सीख रखा है या सीख रहे हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बट इसमें शॉर्ट हैंड का सर्टिफिकेट चाहिए होगा। ठीक है, क्योंकि फॉर्म भरते समय शॉर्ट हैंड का नंबर भी मांगेगा, सर्टिफिकेट का या रोल नंबर जो भी मांगेगा, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा। और जो भी सर्टिफिकेट आपके पास होगा ये तो वो रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, और अगर गवर्नमेंट कॉलेज से है तो बहुत बढ़िया है, अगर नहीं है गवर्नमेंट कॉलेज से तो रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूट से ही बनवाइएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए चौबीस अक्टूबर लास्ट डेट रहेगा। ठीक है, पच्चीस अक्टूबर को जो है सक्सेसफुली उसको सबमिट कर सकते हैं, बाकी पच्चीस अक्टूबर को फीस वगैरह नहीं जमा कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिएगा, फटाफट से फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। ठीक है, अगर हम फीस की बात करें दोस्तों तो स्टेनोग्राफर की बेसिकली हम बात कर रहे हैं तो नौ सौ पचास रुपया ओबीसी और जनरल के लिए है, आठ सौ पचास रुपया ईडब्ल्यूएस और के लिए रखा गया है, और एस सी एस टी के लिए सात सौ पचास रुपया रखा गया है। ठीक है, बस इस टाइप की कुछ फीस है, बाकी इसमें अभी बैंकिंग चार्ज अलग से होंगे। ठीक है, फॉर्म केवल ऑनलाइन मोड ही भरा जाएगा और कोई मोड से स्वीकार नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें एग्ज़ाम की तो एग्ज़ाम जो है आपका वो ऑफलाइन होगा, यानी ओ एम आर बेस होगा एग्ज़ाम। ठीक है, दो चरणों में परीक्षा होगी। पहले चरण में आपका रिटर्न यानी कि लिखित परीक्षा होगी जो बहुविकल्पी टाइप की होगी, यानी ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। ठीक है, तो यहाँ पे मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन दिए जाएंगे, उसको जो पास करेगा उसको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, तो दो चरणों में जो है आपकी परीक्षाएं संपन्न होंगी। ठीक है, उसके बाद जब रिटर्न आपका निकल जाएगा तो शॉर्ट हैंड टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट दोनों अलग-अलग होंगे। ठीक है, चाहे आप हिंदी शॉर्ट हैंड से दे रहे हो या इंग्लिश शॉर्ट हैंड से दे रहे हो, टाइपिंग टेस्ट आपको दोनों देना है। ठीक है, अगर आप हिंदी शॉर्ट हैंड से दे रहे हैं तो टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश में भी देंगे, हिंदी में भी देंगे। आगे हम syllabus में आपको दिखाते हैं। ठीक है, सबका नंबरिंग है यहाँ पे और नंबर भी लाना आपको कंपलसरी है। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए, बाकी ये आगे बढ़ते हैं हम।
ठीक है, देखिए यहाँ पे अगर हम योग्यता की बात कर लें तो देखिए जो स्टेनोग्राफर के लिए है, यहाँ पे उन्होंने लिख दिया कि अस्सी शब्द प्रति मिनट की स्पीड से आपको शॉर्ट हैंड आना चाहिए। ठीक है, और आपके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, साथ में शॉर्ट हैंड का भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। ट्रिपल सी जो है वो नाइलेट या डोएक, जिसका नाम पहले डोएक था, अब नाइलेट हो गया है। ठीक है, तो वहाँ से होना चाहिए। ठीक है, बाकी और इन्होंने कोई सर्टिफिकेट का जिक्र यहाँ पे नहीं किया है कि ए डी सी ए चलेगा, ओ लेवल चलेगा, क्या चलेगा। ठीक है, बट ट्रिपल सी इन्होंने साफ साफ लिखा है। ठीक है, तो आप यही देख लीजिएगा, बाकी जो है उन्होंने लिख दिया Notification में जो है आप भी वही देख लीजिएगा। ठीक है, इंग्लिश के लिए भी सेम चीज़ें रखी गई हैं। आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, सर्टिफिकेट जो है आपका कंप्यूटर का ट्रिपल सी का डोएक या नाइलेट से होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि इन्होंने साफ साफ लिखा है और इसके इक्विवेलेंट कोई सर्टिफिकेट मांगा नहीं है, तो आप लोग इसके लिए परेशान मत होइएगा कि ए डी सी ए चलेगा या सी सी ए चलेगा, क्या चलेगा, तो इस इसको आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। ठीक है, और अगर वैकेंसी की बात करें तो टोटल जो वैकेंसी है पाँच सौ तिरासी है, जिसमें पाँच सौ सत्रह तो हिंदी स्टेनोग्राफर के लिए, बाकी छाछठ वैकेंसी जो है वो इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए है। ठीक है, अगर आप बोथ देना चाहते हैं तो बोथ वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करिएगा, आप दोनों दे पाएंगे। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों दे पाएंगे, लेकिन उसके लिए अलग से फीस भी शायद देना पड़ेगा। ठीक है, तो क्योंकि यहाँ पे सौ रुपये इंग्लिश, अगर इंग्लिश वाले देंगे तो वहाँ पे हंड्रेड की स्पीड मांगा जाएगा, हिंदी वाले में अस्सी की स्पीड मांगा गया है। आगे हम रिटर्न की syllabus की बात कर लेते हैं, और यहाँ पे देखिए जो परसेंटेज ऑफ रिजर्वेशन दिया गया है यहाँ पे दिया गया है, इसको आप देख सकते हैं। आगे दोस्तों यहाँ पे देखिए पोस्ट नेम दे दिया गया है स्टेनोग्राफर का, फिर से यहाँ पे देख लीजिए इन्होंने साफ साफ लिखा है बोथ टाइपिंग होगा अलॉन्ग विद। ठीक है, और अगर हम हिंदी के टाइपिंग फॉन्ट की फॉन्ट की बात करें तो फॉन्ट इनका आपका मंगल इनस्क्रिप्ट रहेगा, ओनली लिखा हुआ है, आगे भी हम दिखाएंगे आपको। ठीक है, ओनली मंगल देंगे, बाकी कुर्ती वगैरह नहीं देंगे। तो अगर आपने मंगल नहीं सीखा है तो सीख लीजिए, बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, कुर्तीदेव से भी सिंपल है, किसी कोड वोड की ज़रूरत नहीं पड़ती है, डायरेक्ट सभी की से सारे अक्षर बन जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, और हिंदी में जो है आपका पच्चीस शब्द और इंग्लिश में तीस शब्द की स्पीड से देना पड़ेगा। ठीक है, एज लिमिट दोस्तों पहले ही बताया था हमने पहले वाले वीडियो में, अट्ठारह से चालीस साल के बीच में होगा। बाकी एज रिलैक्सेशन आपको यूपी के निवासियों को ही मिलेगा जो कि आरक्षण में आएंगे। ठीक है, अदर स्टेट से हैं तो आप जनरल में अप्लाई करेंगे। ठीक है, बाकी चीज़ें ये Notification देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, syllabus की अगर हम बात करें तो देखिए जो पहला पेपर होगा रिटन एग्जाम, उसमें आपका हिंदी रहेगा, इंग्लिश रहेगा, जनरल स्टडीज रहेगा और मैथमेटिक्स रहेगा। सौ क्वेश्चन होंगे, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, पच्चीस पच्चीस नंबर के रहेंगे। ठीक है, तो सौ क्वेश्चन रहेंगे, नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा इसके लिए, सौ नंबर के रहेंगे और कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है, तो आपको सावधानी से करना है, कोई दिक्कत नहीं है, सारे क्वेश्चन अटेंड करके आना है। ठीक है, पहले जितने क्वेश्चन आपको सही सही आ रहे हैं सब सॉल्व करिएगा और लास्ट में जब समय ओवर होने वाला हो तो दस मिनट पहले ही सारे क्वेश्चन अटेंड कर लेना। ठीक है, बाकी यहाँ पे स्टेज टू होगा, ठीक है, हिंदी एंड इंग्लिश टाइपिंग होगा, ठीक है, ये जो आपका 25 नंबर के हिंदी भी होगा और 25 नंबर का इंग्लिश भी होगा। मिनिमम क्वालिफिकेशन क्वालिफाइंग मार्क्स 10 नंबर लाना पड़ेगा आपको, ठीक है, आउट ऑफ 25, ठीक है। तो यानी 25 नंबर में से 10 नंबर लाना ही है आपको, कंपलसरी है। 10 से कम आता है तो आप बाहर हैं, और स्पीड भी 25 से कम है हिंदी में और इंग्लिश में 30 से कम है तो भी आप बाहर हैं। इस बात को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो आपको टाइपिंग दोनों करना है, इंग्लिश और हिंदी, वही चीज़ें यहाँ पे सेम इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए भी रखा गया है, ठीक है। और शॉर्ट हैंड में भी 50 नंबर का होगा, ठीक है। चाहे आप अगर एक देते हैं तो 50 नंबर का, दोनों देते हैं तो भी 50-50 का होगा, जो भी आप चाहें वो दे सकते हैं। और ये तभी देने को मिलेगा जब आप पहला पेपर क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। आगे यहाँ पे पहले रिटन एग्ज़ाम होगा, वो मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आपको बता देते हैं। और देखिए निगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई आपका निगेटिव मार्किंग नहीं काटा जाएगा। और यहाँ पे देखिए टाइपिंग का इन्होंने दिया गया कि अगर आप मिस्टेक है, जो अलग से टाइपिंग होगी उसकी बात कर रहे हैं, अगर आप टाइपिंग में मिस्टेक करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जीरो दशमलव जीरो आठ तीन तीन मार्क्स कटेंगे, ठीक है। ये एरर है हिंदी के लिए। और इंग्लिश में करते हैं तो zero point one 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 zero zero marks कटेंगे एक गलती पे, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप वर्ड छोड़ते हैं या स्पेलिंग गलती करते हैं तो उन सब का भी यहाँ पे पूरा डिटेल में दिया गया है कहाँ कितना मार्क्स काटेंगी वो, ठीक है। तो इसको देख सकते हैं। और शॉर्ट हैंड जो है वो भी शॉर्ट हैंड में भी वही रूल लागू रहेगा, ठीक है। मिस्टेक यहाँ भी काउंट किया जाएगा, तो जितना कम मिस्टेक करेंगे उतना ज़्यादा नंबर मिलेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो शॉर्ट हैंड के साथ साथ आप रिटर्न की भी तैयारी करिए और शॉर्ट हैंड भी प्रैक्टिस में जारी रखिएगा, ठीक है। O M R base exam होगा आपका, पहले रिटर्न होगा, और ये एग्ज़ाम में हमें लगता है कि छः महीने के अंदर जो है ये सब कुछ आपका फाइनल हो जाएगा, क्योंकि जब हाई कोर्ट स्टार्ट करता है तो बहुत तेज़ कराता है, ठीक है। तो आप लोग एकदम प्रिपेयर हो जाइए, मेंटली फिजिकली हर तरीके से प्रिपेयर रहिए और अपनी पढ़ाई में जुट जाइए फॉर्म भर के, ठीक है। और अगर आप पहले से किसी जॉब वगैरह में हैं तो आप अपने डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म करेंगे ताकि एनओसी जो है वो आपको मिल जाए, क्योंकि डीबी के समय एनओसी मांगेंगे तो जब आप अपने डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म किए रहेंगे तभी आपको एनओसी मिल पाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर पहले से आप किसी जॉब में हैं किसी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट में तो उनको बता के रखिएगा, या अगर वहाँ पे इंटीमेशन या परमिशन लेना ज़रूरी है तो परमिशन भी उनसे ले लीजिएगा ताकि एनओसी आपको आसानी से मिल जाए, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी लगभग मैंने बता दिया है। फांट वगैरह आपको बता ही दिया कि फांट आपको केवल इन स्क्रिप्ट मिलेगा, ठीक है।
और ये पूरा Notification दिया गया है, इसको हमने टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया है, वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं। Notification पढ़ लीजिए, जहाँ डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। और इसमें जो सर्टिफिकेट लगेगा वो स्टेट गवर्नमेंट वाला लगेगा, ठीक है। और आरक्षण का लाभ केवल यूपी के निवासियों को ही मिलेगा, अदर स्टेट वाले को जनरल में अप्लाई करना पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। Thanks for watching. जय हिंद, जय।